हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज मैं आया हूँ मेहरौली, और मेहरौली के एक ऐसी जगह पे आया हूँ दोस्तों जहाँ के उस समय मुगल काल के दौरान पे दोस्तों, जैसे आप अभी कहीं घूमने जाते हो तो फोर व्हीलर टू व्हीलर जो भी आपके पास है गाड़ी बाइक, तो दोस्तों उसके रुकने के लिए एक पार्किंग होती थी। उस समय भी पार्किंग हुआ करती थी दोस्तों 500 साल पहले। और वो पार्किंग कैसे हो, होती थी आप सभी को बताऊंगा, क्योंकि उस समय दोस्तों जो होते थे घोड़े होते थे, लोग घोड़ों से घूमने आते थे, राजा महाराजा जिनके पास घोड़े थे वो घूमने आते थे। तो दोस्तों जैसे दूर वो लोग घूमने आते थे, अपने घोड़े कहाँ पे बांधेंगे, उनकी जो पार्किंग हुआ करती थी उस समय के, आप सभी को मैं दिखाऊंगा इस समय। और इसका नाम है horse stable. दोस्तों horse stable का मतलब घुड़साल, अस्तबल भी होता है और घुड़साल भी होता है दोस्तों। और चल के दिखाऊंगा आप सभी को, बहुत ही बेहतरीन सा घुड़साल horse stable है, आप सभी को दिखाऊंगा इसका एक नज़ारा। देखोगे आप सब उस समय की पार्किंग कैसे हुआ करती थी। और देखना आप सब, वीडियो को शेयर करना और बताना कि वीडियो कैसी अच्छी लगी, कैसी लगी आप सभी को। और दोस्तों चल के दिखाता हूँ आप सभी को उस समय की पार्किंग। आइए हमारे ब्लॉग में बने रहिएगा अभी आप सब। दोस्तों देख सकते हो अभी नीचे से चलेंगे, इधर गेट है और इधर जो है रोड है। तो यहाँ से आओगे तो गेट के अंदर, इसके गेट खुला रहता है, तो आप लोग अंदर जाके घूम सकते हो यहाँ सीढ़ियों से। देख सकते हो दोस्तों कितना बेहतरीन से इसका लुक है। दोस्तों देख सकते हो इस उस समय जो यहाँ पे घोड़ों के चारा डालने के लिए बने थे, यहाँ पे अभी टूट चुके हैं, लेकिन कुछ इसके जो वो हैं कुछ अभी अवशेष बचे हुए हैं। आओ आगे, आगे और आप सभी को दिखाता हूँ मैं। दोस्तों देख सकते हो ये यहाँ पे उनको चारा डाला जाता था, यहाँ पे वो घोड़े खड़े होके खाया करते थे उस समय में दोस्तों। और उनके लिए ये देखिए कितने बेहतरीन से डिजाइन बनी हुई है और कितना सुंदर सा है। और आज भी आवाज दोस्तों कितनी सुंदर सी डिजाइन एक ही साइज में एक ही प्रकार की यहाँ पे जो बने हुए हैं सेम है दोस्तों। और चल के दिखाऊंगा आप सभी को। यहाँ पे देख सकते हो ये छोटे छोटे चीज़ यहाँ पे दिए मिसाल जलाया जाता था उस समय, जो दिए हुए होते थे उनका अपने टेक्निक से जलाते थे, जो जलाया जाता था यहाँ पे भी रखते थे। और इसकी जो डिजाइन देख सकते हो दोस्तों, सबसे खास बात यह है इसका सेम एक ही प्रकार का है। ऐसा नहीं लग रहा है दोस्तों यहाँ पे घोड़े बांधा जाते थे, बांधे जाते थे। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि किसी राजा महाराजाओं का महल का मेन गेट है, दरवाजा है, उसी की तरह दिख रहा है। और दिखाऊंगा आप सभी को, उतने सालों से बना हुआ है, ये मुगल काल के दौरान में बना हुआ था दोस्तों। लेकिन किसने बनवाया था इसका प्रमाण तो नहीं है दोस्तों, लेकिन मुगल काल के ही समय में ये घुड़साल बना हुआ था दोस्तों। और बहुत बेहतरीन यहाँ पे हर जगह से एक बहुत ही बेहतरीन से घोड़े के निकलने के लिए बाहर एक दरवाज़ा भी, गेट भी बना दिया गया छोटे छोटे, क्योंकि ये जो है फ्रंट साइड से इधर से घोड़े आते थे और जैसे निकालने के लिए इधर से निकाल लेते थे। आप सभी को दिखाऊंगा इसके पीछे भी क्या चीज़ है उसके भी बारे में बताऊंगा और चल के दिखाऊंगा। आप सब वीडियो में बने रहिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों, बेल आइकन जरूर प्रेस करके ऑल कर देना।
और ये देख सकते हो इसकी जो डिजाइन है, यहाँ पे भी वो जलाया जाता था। मतलब हर जगह रोशनी के लिए, उस समय रोशनी के लिए हर जगह ऐसे ऐसे बने हुए थे कई हर जगह पे। देखिए एक यहाँ पे भी है। और दोस्तों एक बात है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, सेम जैसे इस जगह पे है सेम उसी जगह पे भी है। इतने सालों से चार सौ, साढ़े चार सौ साल से पुराना हो चुका है, आज भी जरा भी डैमेज नहीं हुआ है, क्योंकि ये ज़मीन के लगभग दस फुट अंदर बना हुआ है दोस्तों। इसलिए अंदर बना है क्योंकि जब घोड़े आते थे गर्मियों के समय में ताकि उनको ठंडक मिले, उस समय नजीर बाग हुआ करती थी, तो काफ़ी सुंदर था उस समय और काफ़ी बढ़िया प्लेस था उस समय मुगल काल के दौरान पे। तो लोग यहाँ नजीर बाग में घूमने आते थे और यहाँ पे अपने घोड़े को बांधा करते थे। वो ये समझ लो उस समय की पार्किंग है, घोड़ा पार्किंग दोस्तों। और चलेंगे दिखाएंगे पीछे साइड पे, और एक दरवाज़ा इधर भी रहा और पीछे साइड कुछ आप सभी को दिखाऊंगा। ये हमारे पीछे देख सकते हो दोस्तों, ये पीछे का लुक है, देख सकते हो एक बार। और अभी यहाँ पे काम चालू हो रहा है, अभी ये लाइट वाइट जो है नहीं लगी है दोस्तों। और इसके ऊपर भी जाने का रास्ता है दोस्तों, क्योंकि छत है ना ऊपर, तो चलेंगे दिखाएंगे उस वहाँ पे जाने के लिए कैसे आप लोग वहाँ पे जा सकते हो दोस्तों। तो वहाँ पे जाने के लिए एक सीढ़ी भी बनी थी दोस्तों, वो सीढ़ी भी है ऊपर, तो चलेंगे नहीं क्योंकि थोड़ा सा डैमेज है, इसलिए मना कर रहे हैं सिक्योरिटी, तो ऊपर नहीं जाएंगे दोस्तों। यहाँ से दिखाएंगे आप सभी को जो सीढ़ी ऊपर जाने के लिए बनी थी, ये देख सकते हो दोस्तों, ये सीढ़ी है, यहाँ से आप सब ऊपर जा सकते हो, लेकिन ऊपर जाना मत क्योंकि डैमेज हो चुका है, उतना पुराना हो, हो गया है दोस्तों। चलो आओ और दिखाते हैं आगे। और इसका जो यहाँ पे एक बार व्यू देख सकते हो, यहाँ पे इसका व्यू देख सकते हो, बहुत ही बेहतरीन सा है और सेम एक ही साइज के ये हैं, एक ही प्रकार के बने हुए हैं, काफ़ी सुंदर से लग रहे हैं उस समय के ये जो पार्किंग है। तो दोस्तों आप सभी को एक घुड़साल जो दिखाया हूँ horse stable, तो काफ़ी बेहतरीन से रहा उस समय की पार्किंग। आप सब ज़रूर सोचते होंगे दोस्तों कि कभी न कभी ज़रूर सोचे होंगे कि अगर लोग उस ज़माने में घूमने जाते थे घोड़ों से, उनका घोड़ा कहाँ बांधा जाता था, क्योंकि उस समय उतना टेक्नोलॉजी उतना सिस्टम था नहीं, तो इसलिए आप लोग ये ज़रूर सोचे होंगे कि बांधे कहाँ जाते। उस समय भी पार्किंग होती थी। और इसकी जो लुक देख सकते हो सामने, कितना बेहतरीन से इसका व्यू है। और अभी ये देख सकते हो लाइट वाइट ना ये अभी लगा हुआ है, पहले ऐसा नहीं था। ये सब, ये सब जो बाउंड्री हो रही ना अभी ये नहीं हुई है, इसके ऊपर जो लोहे वोहे लगे हैं। तो दोस्तों चलेंगे और आप सब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। और हमारे साथ हैं नियाज भाई, इनका भी चैनल है the indian history की वन फोर नाइन, तो भाई का भी चैनल सब्सक्राइब करना।
हिस्ट्री और भाई को सपोर्ट करें, भाई बहुत ही मेहनत कर रहे हैं।
दोनों भाई आते हैं और काफ़ी दूर से काफ़ी मेहनत करके वीडियो बनाते हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो भी लाते हैं। और चलेंगे चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों, और ऐसे अच्छी अच्छी वीडियो आप सभी के लिए हमेशा लाऊंगा।